आज के questions भारतिय अंत्रिक्ष कारिक्रम यानि की Indian Space Program से related हैं और ये questions general knowledge में, RPSC में, UPSC में, सभी प्रतियोगी परिक्षाओं में, CTAT, UPTAT में जो आपके SST वाला part है उनमें, इसके अलावा सभी teaching exams में आते रहते हैं और काफी सारे key questions हैं मैंने शामिल की हैं इनको करने की और जो पुराने exams में आए हुए हैं वो questions काफी हैं इसमें तो पहले हम देख लेते हैं सारे questions इनके answer अगर आपको आते हैं तो एक बर इनके answer आप देने की कोशिश करें, नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं वीडियो में मे अगला सवाल है इंडियन नेशनल कमेटी फोर इस्पेस रिसर्च का गठन कब किया गया अगला सवाल है इंडियन नेशनल कमेटी फोर इस्पेस रिसर्च किसकी अध्यक्षता में गठित की गई थी भारतिय अंतरक्ष कारेकरम की शिरुवात कब हुई भारतिय अंतरक्ष कार का नाम क्या था इन questions में से अगर एक भी question आपको आता है तो comment box में आप दें वीडियो के आगे बढ़ने से पहले इसका जवाब नहीं आता है तो patience से आप देखें मैं आपको जवाब दूँगा क्योंकि काफी सारे अच्छे की questions हैं यह आटवा सवाल है देश के पहले sounding rocket का प् जानते हैं उसकी स्थापना कब हुई भारत में अंत्रिक्ष आयोग और अंत्रिक्ष विबाग का गठन कब किया गया भारत में satellite instruction television experiment यानि की site कारिकरम कब चलाया गया अगला सवाल मैंने पोल में पूछा था केवल 3% लोगी सही बता पाए तो भाई देख लेना एक बर भारत में satellite telecommunication experiment project कब चलाया गया इसका जवाब मैं आपको दे रहा हूं नीचे अगला सवाल है 14 नंबर सोवेत रूस की साहिता से भारत के प्रतम उपगरह आरे बट का प्रक्षेपन कब किया गया भारत के अंत्रिक्ष कारिक्रम का उद्देश्य क्या था Indian Space Research Organization यानि कि इस इस रो का मुख्याले कहां इस्थित है इस रो किस विभाग के अंतरगत आता है भारतिया अंत्रिक्ष कारिक्रम के इतियास में 70 का जो दशकता वो किस नाम से जाना जाता है इस रो की वैवसाईक संस्था का क्या नाम है ये सवाल भी आ चुके हैं आपके CTET exams में UPTET में भी जाना जाता है इस रो के उपक्रह विमोचन यान कौन कौन से है इस रो की दो प्रमुख अंतरग्ष परणालियां अगर आप जानते हैं तो बताईए देखिए आपको सवाल का अंसर आते हैं तो कमेंट में बताते जाएए अगला सवाल संचार दूरदर्शन प्रसारण और मौसम विज्ञानिय सेवाओं के लिए इस रो की अंतरग्ष परणाली का क्या नाम है चौबिसवा सवाल संसाधन मौनिटरिंग एवं प्रबंदन के लिए इस रो की कारगर अंतरग्ष परणाली कौन कौन सी है पच्चीसवा सवाल भारत में निर्मित पहला संचार उपग अच्छा नहीं आये तो कोई बात नहीं, अब मेरे साथ इनके आंसर्स देख लीजिए, हो सकता है मैं भी गलती कर बैटूं, तो आप सुधी पाठक गण हैं, सुधी मेरे भाई बहने अच्छे विचार वाले हैं, आप उनको सुधारिएगा, नीचे की टाइल नंबर वन हम द करके हैं, तो वो कीती विक्रम सारा भाई ने, चोता सवाल है, भारतिया अंतरश कारेकरम की शुरुवात कब हुई, बहुत ही में इंपोर्टेंट सवाल है, 1963 में इसकी स्थापना हो गई थी, क्योंकि 62 में जब कमेटी बन गई और 63 में प्रोग्राम लांच कर दिया गया, बारतिया अंतरश कारेकरम की शुरुवात कहां से माने जाती है, तुरू Annandpura में एक St. Mary Macdalene Church है, जिसके कमरेस केसरी शुरुवात हुई थी, थुम्बा अंतरश केंदर को वर्तमार में विक्रम सारा भाई अंतरश केंदर के नाम से जाना जाता है, देश के पहले साउंडि राकेट का नाम था, NAIK APAS Θुम्बा भुमध्या राकेट प्रक्षपन केंदर से देश के पहले साउंडिंग राकेट का प्रक्षपन कब किया गया? 1963 में तो कहां से किया गया था? घुम्बा से कब किया गया था? 1963 में और जो Indian Space Program था वो भी 1963 में लाँच हुआ, तो शुरुवात में ही इसकी लाँचिंग कर दी गई थी, अब ये छोटी सी information है आपके लिए, ये competition बहुत पोल्टल है आपके लिए, जिसमें आप देखिए 3,47,538 के करीब टेस्ट हैं, जो मेरे भाई बेनों आटेंड की हैं, इन mock test भी हैं, फिरी test series भी वो भी अटेंड कर सकते हैं, UPTED, CTED, REIT, NET, PCS, PSC, UPSC, RPSC, BANK, PO, Railway, सभी तरीके के करीब 1345 तरीके के सभी exams में शामिल किये गए हैं, ठीक है, इसके अलावा state boards, RBSC, CBSC, NCIT, जितने भी boards हैं, उनकी जो class हैं, आपकी छटी से लेकर के बार्वी तक उनकी पढ़ाई भी आप यहां portal पर कर सकते हैं, सभी राज्यों की TED की तयारी भी आप कर सकते हैं, यह portal का नाम है, HTTPS, competitionboss.com, direct डालेंगे तो मिल जाएगा, नहीं तो link मैंने वीडियो के discussion में दे दिया है, वहां से भी आप चले जाएए, अगला सवाल, सवाल नंबर 9, द इसमें से मैचपुन सवाल अभी आ रहा है, भारत में सेटलाइट इंस्ट्रक्शन टेलिविजन एक्सपेरिमेंट साइट कारिकरम कब चला गया, 1977 में, अब देख लिजे कितने लोगों ने इसका सही जवाब दिया है, अगला है सवाल नंबर 14, भारत में साइट कारिकरम और जर्मनी की साहिता चला गया, साइट अमेरिका की साहिता से, स्टैप फ्रांस और जर्मनी की साहिता से, सोवेत रूस की साहिता से भारत में परतम उपगरा चोड़ा गया था, आर्रेबट, इसका प्रक्शेपन कब किया गया था, डेट और सन 19 अपरहल 1975, अगला सवाल 17, भारत के अंतरिक्ष कारेकरम का उद्देश्य क्या था, तो देखो, इसका जो उद्देश्य था, वो था विकासात्मक, ठीक है, भारत के अंतरिक्ष कारेकरम का उद्देश्य विकासात्मक था, ना तो इसका उद्देश्य संसादनात्मक था, ना इसका उद्देश्य बाग के अंतरकत आता है, भारतिया अंतरिश कारेकरम के इतियास में 70 का दशक जाना जाता है, तो वो था अपना 70 का जो दशक था, वो था प्रियोगात्मक यूग, यानि कि हम उस टाइम प्रियोग कर रहे थे, 1963 में इसकी लाँचिंग हुई थी ना, तो सिरुवात में प्रि यूगात्मक यूग, इस रोग की वेवसाइक संस्था है, वो कौन सी है, वो है एंट्रिक्स, यानि कि ये विभिन देशों के उपग्रेबिया लाँच करता है, और उनसे पेमेंट लेता है, तो अकुल मिला कि इसका भी जो है कॉमर्सलाइजेशन हो चुका है, अगला सवा करने लगे थे, इस रोग के उपगरेब प्रमोचन यान, तो देखिए दो हैं GSLV और PSLV, ठीक है न, GSLV और PSLV, इस रोग की दो प्रमुख अंत्रिक्ष परणालिया कौन कौन सी है, पहली है आपके INSET, दूसरा है आपके IRS, अब इन दोनों के अलग-अलग काम है वो भी बहुत सारे हजारों कोश्चन आपको पोर्टल में मिल जाएंगे विद डीटेल, संचार, दूरदर्शन, प्रसारण और मौसम विज्ञानिय सेवाओं के लिए, इस रोग की अंत्रिक्ष परणाली कौन सी है, जो कारगर है, तो वो है INSET, अगली जो है, 26 नंबर सवाल, सं परणाली है, अलग-अलग काम की है, भारत में निर्मित पहला संचार उपगर है, देखिए, भारत में निर्मित पहला संचार उपगर है कौन सा है, वो है Apple, अभी तक आप Apple उस कंपनी को जानते हैं, जो मोबाइल फोन वगरा, लेप्टोप वगरा बनाती है, प्रोगराम अच्छ सा सवाल है, भारत में निर्मित परतम प्रयोगी के सुदूर सम्विदन ऊपगर है, काौन सा है, वो है भासकर वन, तो पहला संचार उपगर है तो हुआ Apple और सुदूर सम्मिदन ऊपगर है काौन सा हुआ, वो है आपके भासकर वन, भू, तुल्काली ऊपगर है, प्रक्षेपन वहान, यानि कि GSLV है ना, ठीक है ना, Ground Satellite Launching Vehicle, तो वो है आपका कौन सा, GSLV, तो GSLV और PSLV का full form क्या है, GSLV, Ground Satellite Launching Vehicle, PSLV, Polar Satellite Launching Vehicle, यानि कि, धुरूओं से और भूमी से, ठीक है ना, भूमध्य रेका से और धुरूओं से, दो तरीके से launching होती है, तो ये वही portal के बारे मां आपको फिर से थोड़े से knowledge दे देता हूँ, आप इस portal पर अगर आप link पर click करते हैं, तो आप अपच्छे से अपने सभी exams के तैयारी कर सकते हैं, तो मिन आपको ये वीडियो पसंद आया हुआ, ये questions पसंद आया होगे, नहीं आए, तुम ह कोई बात नहीं, आपके calm camera, marketing पर आपको बढ़ जाएए, आपके लिए काभी useful रहने वाले हैं, वीडियो पसंद आया है, तो लाइक को शेयर फिरू करते हैं, चैनल पसंद आता है, सब्सक्राइब कर लेना, बेलाइक अंदा बात येंगे, आप तो वीडियो इसको है, आपके पाले हैं, बेलाइक क्यू करेंगे, आपके जर कि जर द Thanks